इस design को बनाने के लिए हमें ऑड नंबर में फंदे लेने हैं और एक सिलाई का ये design है जिसे हमें बार बार रिपीट करते हुए जाना है, तो दोनों तरफ से ये design बिल्कुल एक जैसा बनेगा। तो क्या करेंगे इसे बनाने के लिए, हम एज स्टिच को हम स्लिप करेंगे और फिर हम सिंगल फंदे को स्लिप करेंगे और उसके आगे से हम धागे को लेकर आएंगे। फिर हम दो फंदों का एक बनाएंगे, सिंगल फंदे को हम स्लिप करेंगे, उसके आगे से धागा लेके आएंगे और उस फंदे को हम डबल बनाएंगे। डबल फंदे को हम एक कर लेंगे, सिंगल फंदे को हम डबल बना देंगे, धागा आगे करके लेके आएंगे और डबल फंदे को हम एक बना लेंगे, सिंगल फंदे को डबल बना देंगे, डबल फंदे को एक बना देंगे। इस तरह से हम पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। और सीधी साइड से भी हमें इसे ऐसे ही बनाना है, उल्टी साइड से भी हमें इसे ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है।